Sports Live देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा जब बॉर्डर गावस्कर सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलिया में Team India के साथ जुड़े, तब उन्होंने वापसी पर यह फैसला किया था कि वे टीम के ओपनिंग पेयर पर कोई छेड़छाड़ ना करते हुए पिंक बॉल से मिडिल ऑर्डर पर ही खेलेंगे, जिसके बाद रोहित की परेशानियां बढ़ने लगी और उन्होंने एडिलेड टेस्ट में सिंगल डिजिट में स्कोर किया, जहां टीम को बुरी तरीके से मैच में हार मिली। अब जब टीम तीसरे टेस्ट के लिए ब्रिस्बेन में खेलेगी, तब भी रोहित के सामने बड़ी परेशानी होगी, क्योंकि एडिलेड में kl rahul और jaiswal नाकाम रहे थे और दूसरी तरफ रोहित भी काफी कम कॉन्फिडेंस में होंगे, क्योंकि एडिलेड टेस्ट में उनकी फुट मूवमेंट सही नहीं दिख रही थी। जहां एक तरफ भारतीय cricket के कई सारे पूर्व दिग्गज उन्हें वापस ओपनिंग करने को बोल रहे हैं, लेकिन शायद ही रोहित शर्मा उनकी कही हुई बातों को brisbane test में अमल में लाते नजर आए और वो एक बार फिर से तीसरे टेस्ट में नंबर छह पर ही बल्लेबाजी करते दिखे। लेकिन अगर हम रोहित के सेना कंट्रीज में रहे आंकड़ों पर अगर नजर डालें, जो कि ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड में बनाए गए, जहां पिछली छियालीस इनिंग्स को अगर हम देखें, जहां पर वे सभी नंबरों पर बल्लेबाजी करते हुए दिखे, तो पिछली बीस पारियों में बतौर ओपनर इनका औसत तीस से भी कम का रहा है, जहां रोहित की टेक्निक पर भी सवाल खड़े होने लग गए हैं। रोहित जब अपने प्राइम में थे तब भी उनका फुटवर्क जो है सवालों के घेरे में था, लेकिन जब वह आईपीएल में खेलते हैं तो वो काफ़ी अलग खेलते नजर आते हैं। तब वह मुंबई के लिए दो सौ की स्ट्राइक रेट से रन बना देते हैं। लेकिन सवाल तो यह है कि फिर नंबर छः पर बैटिंग करना उनके लिए क्यों सही है, वो आपको बताते हैं। इसलिए वो इसलिए भी सही है क्योंकि कूकाबुरा गेंद से रोहित को बतौर ओपनर खेलने में और दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। उनके करंट फुटवर्क को देखते हुए रेड कूकाबुरा गाबा में ज़्यादा सीम होगी और अगर वह नंबर छः पर खेलने आएंगे तब तक बॉल काफ़ी ज़्यादा पुरानी हो चुकी होगी और इससे उनके लिए मैच में खेलना आसान हो जाएगा। रोहित को नंबर छः पर खिलाना टीम मैनेजमेंट के लिए सही फैसला कहा जाएगा, क्योंकि सेना कंट्रीज में उनके बतौर ओपनर ज़्यादा अच्छे आंकड़े मौजूद नजर नहीं आते। बता दें कि रोहित की कप्तानी में टीम ने लगातार चौथा टेस्ट मैच गंवा दिया है और अब रोहित ने दत्ता गायकवाड़, एम एस धोनी और विराट की बराबरी भी कर ली है। लगातार चार टेस्ट मैच गंवाने चौथे भारतीय कप्तान वो बन चुके हैं। जहां दस दिसंबर को Team India ने एडिलेड में नेट सेशन भी किया है, जहां रोहित नेट में काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल नजर आए, चाहे शॉट सिलेक्शन की बात की जाए या उनकी टाइमिंग की। जहां टीम ग्यारह दिसंबर को ब्रिस्बेन के लिए रवाना होगी, जहां पर रोहित के रिकॉर्ड्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। चलिए बात कर लेते हैं रोहित शर्मा के ब्रिस्बेन में आखिर रिकॉर्ड्स कैसे हैं। बता दें कि रोहित ने अब तक इस मैदान पर चार इनिंग्स खेली हैं, जिसमें उनके सिर्फ तिरासी रन ही हैं। सबसे पहले साल दो हज़ार चौदह में रोहित ब्रिस्बेन में टेस्ट मैच खेलने आए थे। उस समय उन्होंने नंबर छः पर बल्लेबाजी की, तब उन्होंने पचपन गेंदों पर बत्तीस रन बनाए थे। वह अगली ही इनिंग्स में मिशेल जॉनसन की गेंद पर बिना खाता खोले आउट हो चुके हैं। वहीं इसके बाद साल दो हज़ार इक्कीस में जब रोहित ब्रिस्बेन में टेस्ट मैच खेलने आए, तब वह ओपनर के तौर पर खेलने आए थे, जहां पहली पारी में उन्होंने चौहत्तर गेंदों में चवालीस रनों की पारी खेली। उन्हें नेथन लॉयन ने आउट किया था। फिर उस ऐतिहासिक रन चेज में शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा और ऋषभ पंत ने भारत को जीत के पार पहुंचा दिया। लेकिन उस मैच की दूसरी इनिंग्स में भी रोहित सिर्फ सात रन बनाकर के आउट हो गए थे।
बात करें रोहित की हालिया फॉर्म की तो जब से रोहित शर्मा ऑस्ट्रेलिया आए हैं तब से ही वह खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं। पहले मनुका ओवल में हुए वार्म अप गेम में उन्होंने सिंगल डिजिट स्कोर किया, जहां सिर्फ तीन रन बनाकर के आउट हो गए। इसके बाद एडिलेड टेस्ट में वो तीन और छः दोनों पारियों में नाकाम रहे। बता दें कि रोहित शर्मा का आखिरी अर्धशतक बेंगलुरु में न्यूजीलैंड के खिलाफ आया था, लेकिन पिछले तीन टेस्ट मैच में वो सिर्फ छियालीस रन ही बना पाए हैं। उनके आखिरी शतक की बात की जाए तो वो इस साल की शुरुआत में इंग्लैंड के खिलाफ धर्मशाला में आया था। जहां एक तरफ दिग्गज क्रिकेटर रवि शास्त्री और सुनील गावस्कर ने उनको बतौर ओपनर आने की सलाह दे डाली है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या वे बतौर ओपनर आएंगे या फिर नंबर छः पर खेलेंगे। फिलहाल आपको क्या लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।